कि हाँ, हम विश्वास के साथ जिएं, विश्वास के साथ आगे बढ़ें, तो सर्वशक्तिमान जो पूरे दुनिया के पिता हैं, जिसने आपके लिए सलीब पर बलिदान किया, उसकी सामर्थ्य को आप पा सकते हैं। आमीन। यदि आपका निर्णय परमेश्वर के वचन के अनुसार है, यदि आपका डिसीजन परमेश्वर के वचन के अनुसार है, तो आपके जीवन में हर घटनाएं, हर चीजें जो घटने वाली हैं, उसमें कहीं ना कहीं परमेश्वर की शक्ति उसमें शामिल रहेगी yeshu mashi के नाम में। देखो, आपकी बढ़ोतरी का, चाहे वो आपकी नौकरी का सिस्टम हो, चाहे आपके व्यवसाय की बढ़ोतरी हो, चाहे आपके परिवार की जमीन आपको मिलना हो, या कुछ भी हो, अगर आप सही निर्णय लेते हैं, परमेश्वर की शक्ति आपके जीवन में काम करेगी yeshu mashi के नाम में। आमीन। बगल वाले से बोलो, क्या आप निर्णय लेने के लिए तैयार रहेंगे कि नहीं? तैयार रहेंगे कि नहीं? हालेलुया। बिल्कुल भी इस बात को सोचना नहीं, संदेह नहीं करना। yeshu mashi ने कहा संदेह मत कर। और याद रखो, जिसने भी संदेह किया उसके वचन के रूप yeshu mashi ने उसे अल्प विश्वासी कहा। आप अल्प विश्वासी हैं कि बड़े विश्वासी हैं? कितने लोग बड़े विश्वासी हैं? हाथ उठाइए। <laughs> क्या आप बड़े विश्वासी हैं? हाथ हिलाइए, होली स्पिरिट को महिमा दीजिए। धन्यवाद यीशु, वेरी गुड। आप बड़े विश्वासी हो, आमीन बोलो। आप यदि बड़े विश्वासी हैं तो हर स्थिति में अपने आप को आत्मिक स्थिति बना के रखना। बोलो, हर परिस्थिति में, हर स्थिति में आत्मिक स्थिति बना के रखना। क्या बना के रखना है? हाँ, आत्मिक स्थिति को क्या रखना है? बना के रखना। रखना है कि नहीं रखना बताइए? अगर आप आत्मिक स्थिति को बना के रखा हर परिस्थिति में, आपके लिए रास्ते खुलेंगे यीशु के नाम में। यशायाह लिखता है, तुम यहोवा के कारण प्रसन्न हो जाओगे। आमीन। आपकी प्रसन्नता यहोवा के कारण होगी। हालेलुया। हमारी आपकी प्रसन्नता परमेश्वर के कारण है, किसी इंसान के कारण नहीं। हमारी आपकी प्रसन्नता धन नहीं है, हमारी आपकी प्रसन्नता प्रॉपर्टी नहीं, हमारी आपकी प्रसन्नता यहोवा परमेश्वर है। आमीन बोलो। उसके जीवन को पाने के लिए, उस शक्ति को अपने जीवन में पूरा होते हुए देखने के लिए हमें उसके वचन के अनुसार अपनी जिंदगी में डिसीजन लेना है। और जब आप परमेश्वर के अनुसार अपनी जिंदगी में निर्णय लेते हैं, याद रखो, हर एक भाई बहन जो यहां बैठा हुआ है, अपनी जिंदगी में निर्णय लेना बहुत जरूरी है हर एक के लिए।
हर एक के लिए मैं कह रहा हूं, कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो अपनी जिंदगी में निर्णय ना लेता हो। लेते हैं कि नहीं लेते हैं? घर बनाने का निर्णय लेते हैं कि नहीं लेते हैं भाई? शादी विवाह करने का निर्णय लेते हैं कि नहीं लेते हैं? सब कुछ का निर्णय लेना है। पर याद रखो कि यदि यहोवा का वचन आपके साथ है, उस आप प्रार्थना पूर्वक उसके साथ अपना समय व्यतीत कर रहे हैं, अपनी जिंदगी को नम्रता के साथ उसके सामने पेश कर रहे हो और उसके वचन को अपने अंदर सुरक्षित रखा है। क्या रखा है? परमेश्वर का वचन अपने अंदर सुरक्षित रखा, वचन को नहीं तोड़ने दिया, तो ये वचन आपको ऊंचा उठाएगा यीशु नासरी के नाम में। ये वचन आपको ऊंचा उठाएगा यीशु के नाम में। जो चीज बोया गया वो आप में सुरक्षित रहना चाहिए। जो बीज खेत में बोया गया उसे क्या रहना चाहिए बताइए? जो बीज आपने खेत में बोया, यदि वो सुरक्षित रहा तो वो आपके लिए क्या करेगा? फसल देगा कि नहीं देगा? वो आपके लिए आशीष देगा कि नहीं देगा? ठीक उसी तरीके से परमेश्वर का जो वचन है, याद रखो कि इस संसार में तर्क और वितर्क, इस संसार में उस वचन को लेकर के लफड़ा नहीं करना, कुछ भी नहीं। वचन शालीनता के साथ समझने का एक शक्ति है। आमीन। वचन शालीनता के साथ अपने अंदर रखने का एक तरीका है। आमीन। और यदि उससे पागलपंथी के साथ उसे अपने जीवन में झगड़ा करो या उसके प्रति हमें किसी तरीके का बकवास करना है, तो ये चीजें व्यर्थ हैं आत्मा में। आत्मिक रीति को समझने के लिए हमें आत्मिक तौर तरीका अपनाने की जरूरत है। आमीन। किसी से लड़ाई करके या किसी से उस पर बात विवाद करके हम उन चीजों को नहीं समझ पाएंगे। प्रभु को समझने के लिए शांत मन की जरूरत है। प्रभु को समझने के लिए शांत हृदय की आवश्यकता है। अगर इस हृदय में अगर आप आंधी तूफान भरा हुआ है संसार का, कभी आप समझ नहीं पाओगे, कभी आप उसकी आवाज सुन नहीं सकते। सही है कि नहीं? उस सर्वशक्तिमान को, जो सर्वशक्तिमान है, उसकी आवाज को सुनने के लिए हमें अपने हार्ट को शांत करना पड़ेगा, हमें अपने विवेक को शुद्ध करना पड़ेगा, तभी हम सुन पाएंगे। वो बहुत धीरे बोलता है। परमेश्वर की आवाज कौन सुन सकता है? जो अपने हार्ट को, जो अपने हृदय में परमेश्वर के शब्दों को जगह देता है, संसार की चीजों को बाइकाट करता है और उसका नेचर अपने अंदर लेके आता है, वो उसके शब्दों को क्या कर पाएगा? सुन पाएगा। नहीं तो वो बोलता रहेगा, आप सुन नहीं सकते, आप गूंगे, आप बहरे बन जाओगे उसके लिए। हाथ उठा के बोलो, परमेश्वर के ग्रहण योग्य बातें हमारी जिंदगी में बल पाती हैं। कौन सी बातें बल पाती हैं? परमेश्वर के ग्रहण योग्य बातें। हम अपनी जिंदगी से उसके सामने सेक्रीफाइस करें। हमारी जिंदगी का बोलना, हमारी जिंदगी का रहना, हमारी जिंदगी का चलना किसको भाना चाहिए, किसको अच्छा लगना चाहिए? यस, सोच लो।
हमारी जिंदगी का हर तौर तरीका परमेश्वर को भाना चाहिए। इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि यीशु मसीह के सामने बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी और उसमें से एक बच्चा निकलकर यीशु मसीह के सामने आने लगा। चेले लोग उस बच्चे को पकड़कर उसको डांटा। तब यीशु मसीह जब देख रहे थे उस बच्चे को, तो उसने चेलों को कहा कि इसे मना मत करो, इसे मेरे पास आने दो। बच्चे को मना क्यों करते हो? ये बच्चे मेरे पास आ रहे हैं। बच्चे किसके पास जाते हैं? अपने पिता के पास। बच्चे किसके पास जाना चाहते हैं? पिता के पास। वो बच्चा यीशु मसीह के पास आना चाह रहा था, तो चेले क्या किए? डांट दिया और रोक दिया, नहीं जाना है यीशु मसीह के पास। चेले को जब ये काम करते हुए यीशु मसीह ने देखा तो यीशु मसीह ने चेले को डांटा, अरे कहा छोड़ो उसे, उसे बच्चे को मेरे पास आने दो, क्योंकि ये जो बच्चा मेरे पास आ रहा है इसके अंदर ही मेरा नेचर होगा, इसके अंदर ही मेरी सामर्थ होगी, इसके अंदर ही मैं अपनी शक्ति को दिखाऊंगा, इसके अंदर ही मैं अपनी महिमा को दिखाऊंगा। आमीन, हालेलुया। उसकी परिस्थितियों को फलवंत होने के लिए हमें उसके जैसा बनना पड़ेगा। हमें उस जमीन को, भूमि को तैयार करना होगा जहां पर परमेश्वर अपनी महिमा को दिखा सके। अगर वो कठोर है, अगर वो मरुभूमि है, वहां पर किसी तरीके का बीज फलवंत होगा क्या? नहीं होगा। इसलिए याद रखो कि हमें अपने हार्ट को तैयार करना होता है उसकी महिमा के लिए। अपने अंदर एक शुद्ध विवेक रखना होता है, तब हम उसकी शक्ति को, उसकी दी गई बातों का अर्थ अपने जीवन में समझ पाते हैं। समझ ही केवल नहीं पाते, पर उसकी आशीषों को अपने जीवन में देख पाते हैं। आमीन। वो हमारी जिंदगी में चलता फिरता हुआ दिखाई देगा। ये सब सारी चीजें एक विश्वास का बल है। बगल वाले का हाथ पकड़ के बोलो, ये एक विश्वास का बल है, विश्वास की ताकत है, जिसे उचित समय चाहिए, उचित अवसर चाहिए, उचित माहौल चाहिए जहां पर वो बढ़ सके। इसलिए यीशु मसीह ने क्या कहा? राई के दाने के समान स्वर्ग का राज्य राई के दाने के समान है। स्वर्ग का राज्य राई के दाने के समान है। वो आपके हार्ट में आना चाहता है, वो आपके अंदर आना चाहता है। और जब राई का दाना बढ़ता है, वो पौधा बना, पहले अंकुर निकला, फिर पौधा बना और फिर उसके बाद पेड़ हो गया। आमीन। लिखा है कि वो सारे साग पात से क्या हो गया? हाथ उठा के बोले, वो सारे साग पात से क्या हो गया? बड़ा हो गया। सरसों देखा कि नहीं देखा? राई देखा है कि नहीं देखा? वो सारे साग पात से क्या हो जाता है? जब लेकिन बोया जाता है तो जमीन में दिखाई देता है। इसका उदाहरण कौन दिया मालूम है? यीशु मसीह ने।
इसका उदाहरण yeshu mashi ने दिया। जो चीजें आपको वो दे रहा है शायद कोई ना देखता हो पहली बार। जो चीजें उसने आपको दे दिया हो शायद किसी ने नहीं देखा, पर जो चीजें आपके अंदर आ गई हैं, अगर आपने उसे संभालना जान लिया तो पूरा दुनिया देखने वाला yeshu mashi के नाम में। हालेलुया।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा teaching सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं, ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।